तो हे गाइस, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सभी की एक और ब्रांड न्यू MIUI 12 के top three most underrated premium theme के वीडियो सीरीज के ऊपर। एंड इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा ऐसे top three underrated premium MIUI 12 के थीम जिनमें आपको brand new feature pack customization and brand new charging animation से लेके प्रीमियम लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन के ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो आप सबको डेफिनेटली काफी ज्यादा पसंद आने वाला है। और इस वीडियो को जो भी लास्ट तक देखेगा, मैंने उसके लिए एक बोनस सरप्राइज थीम अरेंज करके रखा है, सो आप उसे मिस मत करना। देन ट्रस्ट मी गाइस, आप इस थीम सीरीज को लास्ट तक देखना एंड मैं आप सबसे प्रॉमिस करता हूँ आपको कोई भी रिग्रेट फील नहीं होगा। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। So without any wasting time, let's roll the intro. सबसे पहले तो गाइस इस वीडियो पे लाइक टारगेट रखते हैं 1000 लाइक्स का, तो फटाफट से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दो। एंड अगर आप चाहते हो MIUI के नंबर वन बेस्ट थीम के वीडियो सीरीज एंड MIUI के all in one customization and modification के वीडियो सीरीज सबसे पहले एंजॉय करना, तो आप मेरे चैनल को डेफिनेटली फ्री में Subscribe कर सकते हो। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। देन गाइस हमारे लिस्ट पे मैंने जो आप सबके लिए फर्स्ट थीम को इंक्लूड या ऐड किया है, सिंपली उस थीम का नाम है क्रिस्टल एस। सो आगे बढ़ने से पहले और एक छोटी सी इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको ये टॉप थ्री थीमों में से कोई भी थीम अगर आपको पसंद आ जाए एंड अगर आप चाहते हो उसे डाउनलोड करना, तो आप सबको डिस्क्रिप्शन पे सारे थीम के ऑफिशियल डाउनलोड लिंक मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन से वन क्लिक में थीम को डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो अभी हम लोग बात कर लेते हैं इस थीम के कुछ स्पेशल एंड एक्सक्लूसिव फीचर्स के बारे में। सो अगर आप देखोगे यहाँ पर होम स्क्रीन को, तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर क्रिस्टल आइकॉनिक वाला आपको यहाँ पर होम स्क्रीन देखने को मिल जाएगा। एंड अगर आप देखोगे इस थीम के आइकन पैक को, तो इसका जो आपको आइकन पैक देखने को मिल जाएगा वो थ्री डी डिजाइन के साथ प्रीमियम ओएस के आइकन पैक देखने को मिल जाएगा, जो होम स्क्रीन के साथ बहुत ही ज्यादा बेहतरीन लग रहा है। एंड देन जो ओवरऑल होम स्क्रीन के लुक है वो काफी ज्यादा मिनिमलिस्टिक और क्रिस्पी है। देन अभी हम लोग देख लेते हैं इस थीम के नोटिफिकेशन पैनल या कंट्रोल सेंटर को। सो अगर आप देखोगे इस थीम के कंट्रोल सेंटर को, तो आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर पूरे ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के साथ प्रेशन एंड डार्क कलर के साथ कॉम्बिनेशन करके काफी बढ़िया ट्रांसपेरेंट आपको यहाँ पर कंट्रोल सेंटर को प्रोवाइड किया गया है। लेट्स सी अभी हम लोग देख लेते हैं इस थीम के कॉलिंग स्क्रीन को। सो अगर आप जाओगे इस थीम के कॉलिंग स्क्रीन पे या फोन पे, तो आपको यहाँ पर जो कॉलिंग स्क्रीन देखने को मिल जाएगा, इस पे ज्यादा कुछ चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। सिंपल मिनिमलिस्टिक MIUI के कॉलिंग स्क्रीन ही देखने को आपको यहाँ पर मिल जाता है। देन अभी हम लोग सीधे चलते हैं इस थीम के लॉक स्क्रीन पर। सो अगर आप जाओगे लॉक स्क्रीन पे, तो लॉक स्क्रीन काफी ज्यादा अमेजिंग और गुड लुकिंग है। लॉक स्क्रीन पे आपको यहाँ पर क्रिस्टल आइकन के साथ आपको यहाँ पर एक एनिमेटेड वॉलपेपर को प्रोवाइड किया गया है, जो काफी ज्यादा बढ़िया लगता है लॉक स्क्रीन पर। और अगर आप अपने फोन को चार्ज पे लगाओगे एंड देन देखोगे इसके चार्जिंग एनिमेशन को, तो इसके जो आपको चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिल जाएगा वो वन ऑफ द बेस्ट है। यहाँ पर चार्जिंग एनिमेशन आपको पूरे इलेक्ट्रिक डायनामिक वाला आपको यहाँ पर चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिल जाएगा, जो आप सबको डेफिनेटली पसंद आएगा। एंड गाइस हमारे लिस्ट पे मैंने जो आप सबके लिए सेकंड थीम को इंक्लूड या ऐड किया है, सिंपली उस थीम का नाम है P Windows V twelve point five. So अगर आपको बेस्ट ऑफ बेस्ट वाला विंडोज ओएस के थीम चाहिए तो आप इस थीम को डेफिनेटली एक बार ट्राई करना। सबसे पहले अगर आप देखोगे होम स्क्रीन के लुक को, तो होम स्क्रीन के लुक काफी ज्यादा अमेजिंग है। एंड अगर आप देखोगे इस थीम के आइकन पैक को तो आइकन पैक आपको यहाँ पर पूरे मिनिमलिस्टिक शेडो डिज़ाइन के साथ काफ़ी ज़्यादा कलरफुल आपको यहाँ पर आइकन पैक के कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाएगा, जो होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन के साथ काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और अगर आप यहाँ पर ऊपर होम स्क्रीन पे देखोगे तो आपको यहाँ पर एक विजिट देखने को मिल जाएगा जो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। अगर आप यहाँ पर विंडोज़ के लोगों पे डबल टैप करोगे तो आप अपने विजिट को कस्टमाइज कर सकते हो। एंड अगर हम लोग देखें इस थीम के कंट्रोल सेंटर या नोटिफिकेशन पैनल को तो अगर आप देखो इस थीम के कंट्रोल सेंटर को तो कंट्रोल सेंटर काफ़ी ज़्यादा बोल्ड है और जो कंट्रोल सेंटर की यूआई है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया और सुपर स्मूथ है। एंड गाइस अभी हम लोग चलते हैं इस थीम के कॉलिंग स्क्रीन पे। सो अगर आप देखो इस थीम के कॉलिंग स्क्रीन या फ़ोन को तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसके जो आपको कॉलिंग स्क्रीन देखने को मिल जाएगा, जो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कलरफुल होने के साथ साथ cyan blue and red colour के कॉम्बिनेशन करके यहाँ पर कॉलिंग स्क्रीन को क्रिएट किया गया है। सो अभी हम लोग सीधे चलते इस थीम के मेन कस्टमाइजेशन की तरफ़, जो कि आपको देखने को मिल जाता है लॉक स्क्रीन पर। सो अगर आप देखोगे लॉक स्क्रीन को तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसके जो आपको लॉक स्क्रीन के लुक देखने को मिल जाएगा, पूरे विंडोज़ ओएस के आपको यहाँ पर लुक देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे विंडोज़ ओएस के स्टार्ट मेनू भी देखने को मिल जाएगा। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर से स्टार्ट मेनू को भी एक्सेस कर सकते हो। और अगर आप यहाँ पर टास्क बार पे पर्सनलाइजेशन के बटन पे टैप करोगे तो आप यहाँ पर चार वॉलपेपर दिया गया है डिफ़ॉल्ट, जिसे आप चेंज कर सकते हो एंड आप अपने लॉक स्क्रीन पे सेट कर सकते हो। देन अभी हम लोग बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट के थर्ड नंबर के थीम के बारे में, जो कि है डेविल मे क्राई। फर्स्ट अगर आप देखो इस थीम के होम स्क्रीन के लुक को तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसके जो आपको होम स्क्रीन के लुक देखने को मिल जाएगा वो यहाँ पर बहुत ही ज्यादा ओपी है। एंड देन अगर आप देखो इस थीम के आइकन पैक को तो पूरे सुपर कूल एंड काफी ज्यादा एस्थेटिक है। देन अभी हम लोग देख लेते हैं इस थीम के नोटिफिकेशन पैनल या कंट्रोल सेंटर को। सो अगर आप देखो इस थीम के कंट्रोल सेंटर को तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसके जो आपको कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाएगा वो रेड एंड ग्रे कलर के कॉम्बिनेशन के साथ पूरे ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के आपको यहाँ पर कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाएगा, जो आप सबको डेफिनेटली पसंद आएगा। देन अभी हम लोग चलते हैं इस थीम के कॉलिंग स्क्रीन पे। सो अगर आप जाओगे कॉलिंग स्क्रीन पे या कॉल्स पे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कॉलिंग स्क्रीन पे आपको यहाँ पर पूरे चेंज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर light brown and red colour के कॉम्बिनेशन के साथ आपको यहाँ पर कॉलिंग स्क्रीन देखने को मिल जाएगा। ओके, तो अभी हम लोग सीधे चलते हैं इस थीम के मेन कस्टमाइजेशन की तरफ, जो कि आपको देखने को मिल जाता है लॉक स्क्रीन पर। सो अगर आप जाते हो लॉक स्क्रीन पे तो आपको यहाँ पर लॉक स्क्रीन पे first of all live animated wallpaper के सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। एंड अगर आप यहाँ पर राइट साइड पे इस बटन पे टैप करोगे तो आपको यहाँ पर तीन और नए लाइव एनिमेटेड वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा। एक है वर्जिल, दूसरा है दांते और तीसरा है लेडी का। आपको जो पसंद है आप उसे अप्लाई कर सकते हो। सो, अभी हम लोग बात कर लेते हैं गाइस हमारे लिस्ट के बोनस थीम के बारे में। सो, इस थीम का नाम है स्टार हार्ट। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस थीम के होम स्क्रीन के लुक के बारे में। होम स्क्रीन के लुक पूरे मशीन यूआई के आपको यहाँ पर होम स्क्रीन के लुक देखने को मिल जाएगा। एंड देन जो इस थीम में आइकन पैक को यूज किया गया है वो पूरे ग्लास बैकग्राउंड के साथ मशीन यूआई वाला आपको यहाँ पर आइकन पैक देखने को मिल जाएगा, जो होम स्क्रीन मॉडिफिकेशन के साथ काफी ज्यादा बढ़िया लगता है। सो अभी हम लोग देख लेते हैं इस थीम के कंट्रोल सेंटर या नोटिफिकेशन पैनल को। तो अगर आप देखो इस थीम के कंट्रोल सेंटर को तो कंट्रोल सेंटर पे आपको ज्यादा कुछ चेंजेस तो देखने को नहीं मिलता है, वही सेम ट्रांसपेरेंट वाला आपको MIUI के कंट्रोल सेंटर ही देखने को मिल जाता है। देन अभी हम लोग सीधे चलते हैं इस थीम के मेन कस्टमाइजेशन की तरफ, जो कि आपको देखने को मिल जाता है लॉक स्क्रीन पर। सो फर्स्ट टाइम अगर आप लॉक स्क्रीन को ओपन करोगे एंड देन देखोगे लॉक स्क्रीन को तो लॉक स्क्रीन के लुक देख के आप भी बोलोगे वाह ये क्या लॉक स्क्रीन है, मजा आ गया। क्योंकि इसके जो आपको मशीन यूआई वाला लाइव एनिमेटेड वॉलपेपर देखने को मिल जाता है, बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगता है लॉक स्क्रीन पर। एंड अगर आप अपने डिवाइस को चार्ज पे लगाओगे तो आपको लॉक स्क्रीन के बीच में जो यहाँ पर आपको सर्कल दिख रहा है, इस पे आपको चार्जिंग एनिमेशन भी देखने को मिल जाएगा। सो बस गाइस इस वीडियो सीरीज पे इतना ही था। एंड आप प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट जरूर से करना कि आपको कौन से थीम सबसे बेस्ट लगा एंड आप कौन से थीम को अप्लाई करने वाले हो, ताकि मुझे पता चले कि आपको कौन से तरीके का थीम पसंद आता है कि मैं उसी तरीके के थीम के वीडियो ला सकूँ। सो इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।